बालू और कीर्ति अपने माता पिता के गुजर जाने के बाद अपनी शांति बुआ के पास रहने लगे थे। शांति के पति का नाम विनोद था। ना विनोद को और ना ही शांति को कीर्ति और बालू का उनके साथ रहना पसंद था। दूसरी ओर बालू और कीर्ति का बहुत बड़ा पत्रकार बनने का सपना था और ऐसा नहीं था कि इसके पीछे कोई वजह न हो। उनके पिता एक बहुत प्रसिद्ध पत्रकार हुआ करते थे। गांव में उनका अच्छा नाम था। उनके पिता का भी यही सपना था कि उनके बच्चे अच्छे पत्रकार बने। अपने पिता के इस सपने को सच करने के लिए कीर्ति और बालू पत्रकार बनना चाहते थे और वे दोनों अपने इस सपने को पूरा करने की साधना में जुट गए थे। गांव में कहीं भी कोई भी ऐसी छोटी मोटी घटना भी घटती तो बालू और कीर्ति जाकर वहां पर पूरी तरह से जांच करने लगते, उनसे सवाल करने लगते। ऐसा कर उन्हें बहुत खुशी मिलती थी। यूं ही दिन गुजर रहे थे। एक दिन शांता अपने पति विनोद के साथ घर पर कुछ बात कर रही थी। शरारती बालू ने उन दोनों को बिना पता चलाए उनके ही कमरे में एक छोटा सा माइक रख दिया था और उसे कनेक्ट करता हुआ स्पीकर गांव के बीचों बीच रख दिया था और अपने हाथ में एक माइक पकड़कर,
सुनो गांव वालों सुनो, आपके लिए एक ब्रेकिंग न्यूज है। हर दिन की ताज़ा नए खबरों के लिए बालू का चैनल देखें और जाने कि हमारे बुआ और फूफा हम दोनों को सताने के कितने षड्यंत्र रच रहे हैं। ऐसी और भी मजेदार बातों को जानने जुड़े रहे बालू के चैनल से। ऐसी और भी मनोरंजक ताज़ा खबरों के लिए संपर्क करें रिपोर्टर बालू को।
घर पर बुआ और फूफा बात कर रहे थे। लगता है बालू और कीर्ति घर पर नहीं है। जब वो घर पर होते हैं तब कोई मनपसंद अच्छा सा व्यंजन बनाकर खाना चाहो तो दोनों आंखें फाड़ फाड़ कर ऐसे देखते हैं जैसे निगल ही जाएंगे हमें। जब वे दोनों इस तरह देख रहे होते हैं ना तो ना जाने आपको कैसा लगता होगा, पर मुझे तो बड़ा अजीब लगता है। जितना जल्दी हो सके उन दोनों को घर से निकाल देना होगा, ऐसे शांता ने कहा। शांता की बातें सुन विनोद कुछ न कह पाया।
देखो शांता, हम चाहे जितनी भी कोशिशें कर ले उन्हें घर से बाहर करने की, पर सारी कोशिशें विफल ही हो जाएंगी, क्योंकि अभी वे दोनों बहुत छोटे हैं, उनकी समझ में कुछ भी नहीं आता। और सबसे जरूरी बात ये कि गांव वालों की नजरों में हम बुरे कहलाएंगे, इसीलिए हम जो भी करें हमें सोच समझ कर करना होगा।
ये कहकर विनोद घर से बाहर किसी काम के लिए निकला। रास्ते में अचानक उसे कहीं से शांता की कही कुछ बातें सुनाई देने लगी।
ये मेरे पति भी ना हर समय गांव वाले क्या कहेंगे, गांव वाले क्या कहेंगे, यही कहते रहते हैं। गांव वालों का क्या है, दो दिन बड़बड़ाएंगे फिर खुद ही शांत हो जाएंगे। विनोद चारों ओर आंख घुमाकर देखने लगा कि ये आवाज कहाँ से आ रही है। उसे पेड़ के नीचे रखे स्पीकर्स दिखाई दिए। वो सारी बातें वहीं से सुनाई दे रही थी। स्पीकर से निकली इस आवाज को कुछ गांव वालों ने भी सुन लिया और वे सभी विनोद के पास आ गए। ये क्या है विनोद, तो ये तुम्हारी असलियत है? पहले तो हम सबके सामने बच्चों को अपने घर पर रखकर महान बन गए और अब उन्हीं नन्हे बच्चों को मारने की साजिश कर रहे हो। यूं हर कोई दुत्कार कर चला जा रहा था। विनोद तुरंत अपने घर लौटा और अपनी पत्नी को सब कुछ बता दिया। विनोद की बातें सुन शांता ने कहा, हे भगवान, ये क्या हो गया? अब तक तो हम गांव वालों की नजरों में कितने भले बने हुए थे और अब देखो कितने बुरे बन गए। अब पूरे गांव वालों को पता चल गया कि हम बच्चों को दिल से नहीं पाल रहे, पर अब हमें इन बच्चों के साथ प्यार से रहकर उन्हें पालने की कोई जरूरत नहीं। इसलिए मैंने सोचा है कि हम अब इन दोनों बच्चों को यहाँ से कहीं दूर ले जाएंगे और वहीं पर छोड़ आएंगे, और अगर ये न हुआ तो उन्हें मार डालेंगे। पत्नी के ऐसे निष्ठुर योजना के लिए पति ने भी अपनी हामी भरी। एक सही मौका देखकर विनोद बालू और कीर्ति के पास गया।
बेटा बालू, कीर्ति, तुम्हारी बुआ चाहती है कि तुम दोनों को कहीं घुमा लाऊं। चलो जल्दी से तैयार हो जाओ, हम चलते हैं। आज हम पिकनिक मनाएंगे। चलो चलो।
ठीक है फूफा जी, हम अभी तैयार होते हैं।
कीर्ति ने खुशी से हाँ कहा। विनोद वहाँ से चला गया।
आज तक तो इन दोनों ने कभी हमें बाहर ले जाने की नहीं सोची, आज अचानक इतना प्यार क्यों उमड़ रहा है? मेरे अंदर रहे पत्रकार को ये बात कुछ हजम नहीं हो रही दीदी।
अरे ओ बालू, अपने इस पत्रकार दिमाग को कुछ समय के लिए आराम दे दे और बेकार की बातें सोचना बंद कर। चल अभी चलते हैं।
आगे क्या होने वाला है ये जानने के लिए जुड़े रहे बालू न्यूज के साथ, कहीं मत जाइए। जाने कि इतने दिनों से हमारी जान के पीछे राक्षस की तरह पड़े हमारे बुआ और फूफा को अचानक हम पर इतना प्यार क्यों उमड़ आया है? क्या हमें वहाँ ले जाकर हमारे साथ कुछ करना चाहते हैं? इन सभी सवालों का जवाब पाने के लिए जुड़े रहे हमारे चैनल के साथ।
कुछ समय बाद घुमाने के बहाने से शांता और फूफा विनोद उन दोनों बच्चों को साथ लिए पहाड़ी की ओर चल पड़े। पहाड़ी की ऊंचाई पर पहुंचने के बाद तो ये सोच रहा था ना कि हम तुम्हें पिकनिक के लिए ले आए हैं, तुम दोनों से हमेशा के लिए छुटकारा पाने के लिए लाए हैं तुम्हें। अब इस ऊंचाई से जब मैं तुम दोनों को ढकेल दूंगी तो कौन बचाने आएगा तुम्हें?
बुआ, हमारे साथ ऐसा मत कीजिए। अगर आप कहे तो हम कहीं दूर जाकर रह लेंगे बुआ, ऐसा मत कीजिए। कीर्ति के कई बार गिड़गिड़ाने पर भी शांता ने उसकी बात नहीं सुनी। उन दोनों ने कीर्ति और बालू को बड़ी निर्दयता से ऊंचाई से पानी में ढकेल दिया, पर भगवान की दया से वे दोनों मछुआरे के डाले हुए एक जाल में फंसकर बचकर बाहर निकले।
हमारे बुआ फूफा ने हम दोनों की जान लेने के लिए कठोरता की सारी हदें पार कर दी। इस बात के साथ आज की खबरें समाप्त हुई और भी दिलचस्प खबरों के साथ मैं वापस लौटूंगा। जुड़े रहे बालू चैनल के साथ।
अरे ओ पागल पत्रकार, बस भी कर अब, और ये सोच कि हमें उन दोनों के पास वापस जाए बिना अपनी जिंदगी कैसे बचानी है और अपना गुजारा करने के लिए क्या करना चाहिए।
ये तुमने पहली बार एक पत्रकार की तरह सोचा है दीदी।
अपने माता-पिता को हमेशा के लिए खोकर बालू और कीर्ति बहुत दुखी थे। तभी उनके चाचा सतीश उनसे मिलने के लिए उनके घर पर आए। रो रहे कीर्ति और बालू को देखकर सतीश चाचा ने कहा,
बेटा कीर्ति, अब तुम भी रोओगी तो कैसे चलेगा? तुम्हें ही तो अपने भाई को भी समझाना होगा। अब तुम ही रोते रहोगी तो उसे कौन समझाएगा?
हमें जान से भी ज्यादा प्यार करने वाले हमारे माता-पिता हमें छोड़कर हमेशा के लिए इतनी दूर चले गए कि वो वापस नहीं लौटेंगे।
बालू ने रोते हुए कहा, चाचा जी आप ही बताइए ना, बिना माँ बाप के बच्चे कैसे जी पाते हैं?
तुम्हारे माँ बाबूजी अब इस दुनिया से जा चुके हैं। जो दुनिया से चले जाता है वो वापस नहीं लौट सकता। जो तुम्हारे साथ यहाँ है उन्हीं को तुम्हारा ध्यान रखना होगा। चलो एक काम करो, तुम दोनों मेरे साथ चलो। तुम दोनों को पाल पोस कर बड़ा करना, तुम्हें खूब पढ़ा लिखा कर अपने पैरों पर खड़ा कराना, अब ये मेरी जिम्मेदारी है।
नहीं चाचा जी, भगवान ने हमारा भाग्य अच्छा नहीं लिखा। हमारी बदकिस्मती की परछाई हम आप पर नहीं पड़ने देना चाहते।
तुम्हें ऐसी बेतुकी बातों पर ध्यान देने की कोई जरूरत नहीं। तुम दोनों मेरे साथ आराम से रह सकते हो। वैसे भी हमारी कोई संतान नहीं और तुम दोनों के माता-पिता नहीं। हम सभी साथ में अच्छे से रहेंगे।
सतीश ने बच्चों को किसी तरह मनवा लिया। बच्चों को अपने साथ लिए घर पहुंचे सतीश को उसकी पत्नी ने देखा। वो सतीश का हाथ पकड़कर कीर्ति और बालू से उसे दूर ले गई और उससे कहने लगी, ये आपने क्या किया? इन दोनों को यहाँ लाने की क्या जरूरत थी? मैं सोच ही रही थी कि आप ऐसा कुछ करोगे। जो मैंने सोचा वही हुआ। मैं इन दोनों का ध्यान रखने वाली नहीं, ये दोनों यहाँ नहीं रह सकते। यूं स्पष्ट से उसकी पत्नी राधा ने कह दिया। पत्नी की सारी बात सुन सतीश ने कहा,
अरे ओ पगली, मुझे क्या अपनी तरह पागल समझ रखा है तूने? मैं जो भी करता हूँ सोच समझ के करता हूँ।
आहा, आए बड़े सोचने वाले। अगर इतनी सूझबूझ होती तो इन दोनों को भला यहाँ क्यों लेकर आते? क्या मैं जान सकती हूँ?
चिल्लाने की जरूरत नहीं, धीरे से बात करो। इनके माता पिता की सारी जमा पूंजी अब इन दोनों के नाम है। समझो जैसे ये दोनों अपने लिए खजाने की चाबी है। अगर इन दोनों को हम अपनी संतान बनाकर रख ले तो इनकी सारी जायदाद अपने नाम हो जाएगी। एक बार अपना काम हो जाए तो इन दोनों को हम घर से बाहर निकाल देंगे।
आपकी इस सूझबूझ की तो मैं कायल हो गई। मेरे पति कोई साधारण इंसान नहीं, बहुत होशियार है। राधा खुश हो गई।
पर हाँ, बच्चों पर ज्यादा जुल्म मत करना। कम से कम तब तक उनका अच्छे से ख्याल रखना जब तक वो कागजात पर हस्ताक्षर न कर दे।
हाँ, पर मैं आप जितना इंतजार नहीं कर सकती। उन दोनों से हस्ताक्षर कैसे करवाने हैं ये मैं अच्छे से जानती हूँ। आप जाओ और जरूरी कागजात बनवा कर ले आओ। राधा ने अपने पति से कहा। उस दिन से राधा कीर्ति और बालू को मन मानी मारा करती, घर के सारे काम उन्हीं से करवाती। एक दिन उसके अत्याचारों से ऊब कर बालू चुपचाप रोए जा रहा था। उसने दुखी होकर अपनी दीदी कीर्ति से कहा,
दीदी, मुझे बहुत भूख लग रही थी, इसलिए रसोई में जाकर मैंने थाली में परोसकर खाना खाया। चाची ने मुझसे ये कहकर मेरी पिटाई की कि मैंने उन्हें बिना बताए खाना खाया। चाची ने मुझे बहुत मारा दीदी, मैं उनके मार बर्दाश्त नहीं कर पाया दीदी, इसलिए मैं यहाँ आकर बैठ गया।
तभी बालू और कीर्ति को पूरे घर में ढूंढती हुई राधा उनके पास आई। अरे ओ बालू, तू यहाँ अपनी दीदी से हाँ हाँ कर, जितनी शिकायत करनी है कर, मैं भी देखती हूँ कि वो मेरा क्या बिगाड़ लेगी। राधा ने गुस्से से कहा।
मैंने दीदी को कोई झूठ मूठ की कहानी बनाकर तो नहीं बताई ना, मैंने दीदी से वही कहा जो सच है। वैसे भी हम दोनों को यहाँ रहना अच्छा नहीं लग रहा, हम चले जाएंगे, हम यहाँ नहीं रहेंगे। आपकी सेवाएं करने नहीं आए थे हम यहाँ।
बालू ने बिना डरे मन की बात कही। ठीक उसी समय जायदाद के कागजात बनवाकर सतीश घर लौटा।
राधा, देखो तो मैं क्या लेकर आया हूँ। एक बार बस इन दोनों के इस पर हस्ताक्षर पड़ जाए, इनकी सारी जायदाद अपनी हो जाएगी।
राधा ने कागजात कीर्ति के सामने रखे और उन कागजात पर कीर्ति को हस्ताक्षर करने के लिए कहा। तुम भले मेरी जान ले लो, पर इन कागजातों पर मैं हस्ताक्षर नहीं करूंगी। अगर तुम मर जाओगी तो इन कागजात पर हस्ताक्षर कौन करेगा? तुमसे हस्ताक्षर कैसे लेने हैं ये मैं अच्छे से जानती हूँ। दुष्ट राधा ने कीर्ति और बालू के हाथ पकड़कर उन्हें जबरदस्ती घर के पीछे की ओर ले गई, जहाँ पर गहरी खाई थी। उसने कीर्ति को लोहे के बेड़ियों में बांध दिया। कीर्ति, अगर तुमने हस्ताक्षर नहीं किए तो मैं तुम्हारे भाई बालू को इस खाई में फेंक दूंगी। राधा की धमकी सुन कीर्ति को लगा कि वो सच में बालू को नुकसान पहुंचाएगी। वो हस्ताक्षर करने के लिए तैयार हो गई।
जैसे ही कीर्ति ने हस्ताक्षर कर दिए, निर्दयी राधा ने एक पल के लिए भी नहीं सोचा और उन दोनों को साथ में खाई में फेंक दिया। गहरी खाई में गिरे कीर्ति और बालू पेड़ों की तनों की वजह से मामूली चोटों के साथ ज़मीन पर गिर पड़े। वो एक जंगल था।
दीदी, अपने माँ बाबूजी भी नहीं रहे और उन्होंने जो हमारे लिए जायदाद छोड़ी थी वो भी नहीं रही। अब हम दोनों ही एक दूसरे के सहारे जिएंगे।
रोते हुए अपने भाई को गले से लगाकर कीर्ति भी रोने लगी। बालू और कीर्ति जंगल की ओर चलने लगे।